नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SamsStudy में। आज हम बात करेंगे Untold history_of_isro के बारे में। ISRO को कब बनाया गया था, इसका पहला नाम क्या था दोस्तों, पुराना नाम क्या था। हम बात करेंगे ISRO के पहले चेयरमैन कौन बने थे। हम बात करेंगे विक्रम साराभाई जी के बारे में। हम बात करेंगे PSLV के बारे में। ISRO ने सबसे पहला PSLV Bharat का कब बनाया था। हम बात करेंगे GSLV क्या है। हम बात करेंगे IRNSS क्या है। हम बात करेंगे दोस्तों ISRO के Untold हिस्ट्री के बारे में, जो कि आपको कोई चैनल नहीं बताएगा। हम बात कर रहे हैं दोस्तों ISRO ने सबसे पहला जो कि सैटेलाइट कब भेजा था, भारत का सबसे पहला सैटेलाइट। हम बात करेंगे चंद्रयान 1 के बारे में, मार्स मिशन के बारे में, इसको कब भेजा गया था। हम बात करें दोस्तों करंटली ISRO के चेयरमैन कौन है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इसको कब बनाया गया था। तो वीडियो को बस अंत तक देखिए दोस्तों, अगर आपको इन सारी चीज़ों को जानना है। चलिए दोस्तों जानते हैं history_of_isro के बारे में। तो ISRO का पहला नाम क्या था दोस्तों, पुराना नाम Indian National Committee for Space Research क्या था, Indian National Committee for Space Research, इसको हम INCOSPAR कहते थे। तो इसको बनाया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। यहाँ पर देखिए दोस्तों इनका इमेज, जो कि भारत के सर्वप्रथम प्रधानमंत्री थे। Under the Department of Atomic Energy in 1962 on the urging of scientist Vikram Sarabhai. तो विक्रम साराभाई जी के जो कि कहने के बाद 1962 को INCOSPAR को बनाया गया था। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर आता था। अगर हम बात करेंगे ISRO, तो ISRO का गठन किया गया था 1969 को, यानी कि 1969 को। तो INCOSPAR बदला ISRO कब, किस साल में? 1969 में, इसको याद रखें। तो अगर आपको कभी भी क्वेश्चन पूछे ISRO का फॉर्मेशन कब पड़ता है, तो 1969 आप आंसर लगाना दोस्तों। तो इसको जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा बनाया गया था, इसको याद रखिए दोस्तों। चलिए दोस्तों जानते हैं और कुछ मेजर हिस्ट्री about isro के बारे में। इन 1972, 1972 को the government of India had set up a space commission. तो भारत सरकार ने 1972 को एक स्पेस कमीशन का गठन किया। And the department of space bringing ISRO under the DOS। तो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर करेंटली ISRO आता है, जिसको बनाया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 1972 को, इसको याद रखें। किसको? डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस को। ISRO build India first satellite, इसको याद रखें दोस्तों। भारत का सर्वप्रथम सैटेलाइट किसने बनाया था? ISRO ने, जिसका नाम था दोस्तों आर्यभट्ट। काफ़ी बार एग्जामों में पूछा भी गया है, तो याद रखिए दोस्तों आर्यभट्ट जो कि है भारत का सर्वप्रथम satellite. Which was launched by the Soviet Union तो सोवियत यूनियन के द्वारा यानी कि रशिया के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। कब? 19 अप्रैल 1975 को। 19 अप्रैल 1975 को इसको लॉन्च किया गया था सोवियत यूनियन के द्वारा। चलिए दोस्तों जानते हैं विक्रम साराभाई जी के बारे में। First chairman of ISRO, तो ISRO के सबसे पहले चेयरमैन यही हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए विक्रम साराभाई जी। इनका टेन्योर था दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर 1971 तक। तो उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर इकहत्तर इनका टेन्योर था, इसको याद रखें। तो ये दोस्तों फिजिसिस्ट हैं इंटरनेशनल, इनको father of the Indian space programme भी कहा जाता है। तो father of Indian space programme किनको कहा जाता है? विक्रम साराभाई जी को, इसको याद रखें। तो इनका जन्म दोस्तों हुआ था अहमदाबाद में। कहाँ पर? अहमदाबाद में, इसको याद रखें। 12 अगस्त 1919 को इनका जन्म हुआ था अहमदाबाद में, याद रखिए दोस्तों, 12 अगस्त 1919 को। और इनको दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ को, 1966 को मिला था पद्म भूषण। और पद्म विभूषण दोस्तों विक्रम साराभाई जी को मिला था 1972 को, इसको याद रखें। पोस्टथेमियसली इनको मिला था पद्म विभूषण। इस स्लाइड में हम बात करेंगे दोस्तों 1990 से ईयरली ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के बारे में, जो कि ISRO में घटा है, कौन से कौन से चीज़। तो arrival of PSLV in 1990s become a major boost for Indian space programme. तो indian space programme के लिए एक बूस्ट मिला था दोस्तों जब 1990 को, 1990 को भारत ने बनाया था अपना PSLV, मतलब polar satellite launch vehicle, PSLV, इसको याद रखें, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके कुछ दिनों बाद दोस्तों भारत ने बनाया GSLV, जिसका फुल फॉर्म होता है जियो सिंक्रोनस, यहाँ पर देखिए दोस्तों geo synchronous satellite launch vehicle, इसको याद रखें। और भारत ने दोस्तों उस PSLV से, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से 50 सक्सेसफुल जो कि लॉन्चिंग कर चुका है, 50 सक्सेसफुल फ्लाइट ये छोड़ चुका है, इसको याद रखें। तो भारत ने उस तीस साल में दोस्तों बहुत ही तरक्की किया है ISRO में। एक इंटरेस्टिंग हिस्ट्री आपको बताता हूं दोस्तों। कारगिल वार में जब यूएसए ने रिफ्यूज़ किया कि भारत को कि हम आपको ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, जिसको आप करंटली जीपीएस कहते हैं दोस्तों, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम नहीं देंगे, तभी ISRO ने एक बनाया था own satellite navigation system, Bharat का खुद का अपना नेविगेशन सिस्टम, जो कि दोस्तों इसका नाम था IRNSS, जिसका फुल फॉर्म होता है Indian regional navigation satellite system. इसको याद रखिए दोस्तों, Indian regional navigation satellite system था, इसको खुद बनाया था दोस्तों ISRO ने, कब? कारगिल वार में दोस्तों, इसको याद रखें।
तो जब यूएसए ने रिफ्यूज़ किया कि हम जीपीएस आपको प्रोवाइड नहीं करेंगे कारगिल वार में, तो तभी ISRO ने अपना कलाकारी दिखाया था और भारत को दिया था I R N double S के ओन सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम। चलो दोस्तों जानते हैं ISRO के कुछ इंपॉर्टेंट मिशंस के बारे में। ISRO लॉन्च्ड चंद्रयान वन इन 2008। तो 2008 को चंद्रयान वन को भेजा था किसने? ISRO ने, इसको याद रखें। Which was world's first probe, which was world's first probe to verify the presence of water on the moon. तो चंद्र में सबसे पहला जो कि पानी का खोज किया था भारत के प्रोब ने, जिसका नाम था चंद्रयान वन। तो इसको दोस्तों ISRO ने भेजा था 2008 को, इसको याद रखें, जो कि था दुनिया का सबसे पहला प्रोब जो कि presence of water in the moon जो कि फाउंड किया था। मार्स ऑर्बिटर मिशन, क्या मार्स ऑर्बिटर मिशन, यहाँ पर देखिए दोस्तों इसका इमेज, तो इसको भेजा था ISRO ने 2013 को, इसको याद रखें 2013 को मार्स ऑर्बिटर मिशन को भेजा था 2013 को। लेकिन चंद्रयान वन कब भेजा था? 2008 को, इसको याद रखिए दोस्तों, किसके द्वारा? ISRO के द्वारा भेजा गया था। चलिए दोस्तों जानते हैं ओवरव्यू ऑफ ISRO के बारे में। तो ISRO को बनाया गया था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को बनाया गया था ISRO को, indian space research organization को, जिसका हेडक्वार्टर आप पाएंगे कर्नाटका का राजधानी बेंगलुरु में। चेयरमैन इसके 2022 में दोस्तों हैं एस सोमनाथ। यहाँ पर देखिए दोस्तों इनका इमेज। तो टोटल एम्प्लॉय कितने हैं? सत्रह हज़ार निन्यानवे, लगभग अठारह हज़ार जो कि ISRO में एम्प्लॉय हैं 2022 तक। और ओनर हैं दोस्तों डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस DOS, हमने पहले बताया था, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो government of government of India and department of space इसके ओनर हैं। किसको, किसका? ISRO का। तो एस सोमनाथ इसके चेयरमैन है, इसको याद रखें ISRO में। तो इनका टेन्योर दोस्तों तीन साल तक रहेगा, तो याद रखिए 2022 में ISRO के नए चेयरमैन एस सोमनाथ को चयन किया गया है। I think video आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, अपने 10 दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें और जाते जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल ऑप्शन पर रखना दोस्तों। इसके कारण हमारा नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले आएगा। दोस्तों अगर आपने हमारा पुराना वीडियो जो कि टाटा ने रिप्लेस किया था वीवो को आज टाइटल स्पॉन्सर इन 2021, तो उस वीडियो को देखने के लिए इस आइकन को क्लिक करिए, आप पहुंच जाएंगे उस वीडियो में। यहाँ पर देखिए दोस्तों इस आइकन को क्लिक करिए। तो दोस्तों आने वाला वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।